नमस्कार दोस्तों and welcome back to your own channel. So दोस्तों आज हम बात करेंगे कि हमें कल की मार्केट को यानी कि 16th ऑफ जून को किस तरीके से काम करके चलना है, निफ्टी bank nifty किस तरीके से काम चलना है, क्योंकि हम देख रहे हैं कि बार बार हम देख रहे हैं कि निफ्टी bank nifty नीचे जा रही है। आप देख रहे थे कि आ, कल के सेशन में हुआ ये था कि हमने देखा था मार्केट बहुत ज़्यादा नीचे खुली थी और उसके बाद हमने देखा था एक बहुत अच्छी रिकवरी आई थी। रिकवरी आई थी एक तरीके से हम कह सकते हैं बॉटम से एक मारूबुजू कैंडल बनी थी और उसके बाद हमने देखा एक इनसाइड कैंडल बनी है आज और एक डाउनफॉल हमें देखने को मिला है। सो मार्केट में किस तरीके से काम करके चलना है, कुछ बाय के STOCKS हैं, कुछ सेल के STOCKS हैं, तो उनके बारे में आइडेंटिफाई करते हैं। एक OPTION स्ट्रैटेजी और आपके साथ लेकर आया हूँ, उसे भी हम देखेंगे। सो, सबसे पहला स्टॉक है गाइस RILIANCE, बाय करने की सलाह है। 1614 पे इसकी क्लोजिंग है, बाय कर सकते हैं। अगर कल ये डिप भी देता है, कल अगर बाय चांस हम देखते हैं मार्केट नीचे खुलती है, उसमें डिप मिलती है, तो आप इसे बाय करके चल सकते हैं। 1620, 1636 का टारगेट है, stop loss 1603 का है। सेकंड स्टॉक कौन सा है, AJANTA PHARMA, सेल करने की सलाह दी जाएगी आपको। इस पे 1480 के नीचे आपको सेल करना है। 1412, 1404 तक के targets हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। stop loss आपको 1431 का मेंटेन करके चलना पड़ेगा। MCX बाय करने की सलाह अबव 1268 के ऊपर बाय करना है। 1276, 1288 के targets हैं। stop loss हमें 1258 का मेंटेन करके चलना पड़ेगा। NTPC गाइस, NTPC शॉर्ट के लिए है 92.80 के नीचे शॉर्ट करना, ना कि 92.80। अगर आपको 92.80 लिखा हुआ है तो उसके नीचे आपको शॉर्ट करना, ना कि उस लेवल पे। सो 92.10 का टारगेट है, 91 तक के targets आप देख सकते हैं। 93.7 का stop loss मेंटेन करिए। लास्ट स्टॉक आता है गाइस LUPIN. LUPIN बाय करने की सलाह 949, 957 तक के targets हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। 936 का stop loss मेंटेन करना है। ये नाइन सिक्स थर्टी सिक्स नहीं है, 936 है। करंट मार्केट प्राइस इसका 944 चल रहा है। ऑप्शन की बात करें तो आप RILIANCE का ऑप्शन बाय करके चल सकते हैं। सोलह सिक्सटीन हंड्रेड सिक्सटीन फोर्टी का RILIANCE का कॉल ऑप्शन बाय करके चल सकते हैं 44 रुपीज़ में। टारगेट इसका 49 से 54 होगा। stop loss हमें 37 का मेंटेन करके चलना है। ओके, 44 के नीचे हमें बाय नहीं करना, 44 पे ही बाय करना होगा। सो हम लोग चार्ट्स की तरफ बढ़ते हैं, तो चार्ट्स में देखते हैं कि कौन से STOCKS में हमें काम करना है। ओके, सो सबसे पहले हम रिला-, निफ्टी की बात करें तो निफ्टी और bank nifty क्या है, आप देखिएगा यहाँ पर जब मैंने बॉटम से ट्रेंड लाइन एक ड्रॉ करी तो मुझे पता चला कि एग्जैक्ट इस लेवल पे यहाँ पर सपोर्ट लिया था निफ्टी ने और वहाँ से ही एक अच्छी खासी रिकवरी आई थी। एक मारूबुजू कैंडल थी, उसके बाद हमने एक इनसाइड कैंडल देखी। हम कह सकते हैं कि एक इनसाइड भी ना हो पर एक बियरिश कैंडल है। उसके बाद हम देख रहे हैं कि ये जो पर्टिकुलर लेवल है एट नाइन्टी एट पॉइंट एट्टी का, नाइन्टी एट एट्टी का जो लेवल है, 9900 की बात करें, उसके ऊपर ही सस्टेन करने की कोशिश नहीं कर रहा है निफ्टी। तो जब तक 9900 का लेवल को ये क्लोज नहीं करता है और उसके ऊपर अगले दिन सस्टेन नहीं करता है, हमारे लिए फ्रेश बाय पोजीशन नहीं बनेगी। बट हम शॉर्ट करके भी ज़्यादा भी नहीं चलेंगे। 15 मिनट के चार्ट पे आपको क्लेरिफाई हो जाएगा किस तरीके से काम करना है। आप देख सकते हैं कुछ लाइंस मैंने यहाँ पर ये ड्रॉ करी हुई हैं, ये एक डिमांड और सप्लाई की लाइंस हैं।
आप यहाँ पर देखिएगा, ये लाइंस के अंदर आप देख रहे हैं, मैं एक घंटा इस इस पर्टिकुलर रेंज के अंदर ही काम कर रहा था निफ्टी। सो हमें बाय करना है, अगर हम बाय भी करेंगे तो 98.80 के ऊपर बाय करेंगे, 98.80 के ऊपर हमारा बाय बनता है। टारगेट हम लेकर चल सकते हैं 99.50 तक का, और हमें सेल करना है इस पर्टिकुलर निफ्टी को 9790 के नीचे, और हमारा जो टारगेट होगा वो 9730 का होगा। तो 60-70 पॉइंट्स आपको मिल रहे हैं निफ्टी के अंदर, तो वो बहुत अच्छा है। सो इतने पॉइंट्स भी मिलना बहुत अच्छी बात है। अगर हम स्टॉक की बात करते हैं तो सबसे पहले मैं अगर आपको RELIANCE दिखाता हूँ, RELIANCE को देखते हैं और RELIANCE को स्टडी करते हैं, RELIANCE क्या बता रहा है। सो यहाँ पर आप देखिएगा, ये देखिएगा, अगर मैं आपको ये जूम कर जूम आउट करके दिखाता हूँ, ये चीज़ आपको समझ में आ रही है। अ, मैं आपको ना यहाँ पर एक सेकेंड रुकिए, थोड़ा सा जूम आउट करता हूँ और आपको यहाँ पर लेकर चल के दिखाता हूँ। या अब यहाँ पर ये चीज़ को गौर करिएगा, ये चीज़ क्या बता रही है, ये पर्टिकुलर जो रेड लाइन है, ये रेड लाइन हमारे लिए रेजिस्टेंस की लाइन है। रेजिस्टेंस का मतलब समझते हैं कि मतलब इसके ऊपर जाने में इसे बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है। इस लेवल पे, यानी कि दिसंबर 19 को ये इस लेवल को टेस्ट करा था, नहीं ऊपर गया। इस लेवल पे ये यहाँ पर आया था, आप देख सकते हैं, ये सॉरी दिसंबर का, ये भी दिसंबर का था, यहाँ पर आया था। उसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं ये जनवरी में आया था, तब भी टेस्ट नहीं करा हमने, एक और डाउनफॉल देखी। उसके बाद दोबारा एक यहाँ पर इसने एक इन्वर्टेड हैमर बनाया और उसके बाद हमने देखा है कि शूटिंग स्टार कैंडल है। शूटिंग स्टार हमने देखा यहाँ पर मई में, मई ट्वेंटी पे आया और तब भी एक डाउनफॉल आई। उसके बाद अभी हमने रिसेंट यहाँ पर ही देखा था जून में, तो भी हमने एक डाउनफॉल देखी। अब ये क्या सजेस्ट कर रहा है, इसके ऊपर ब्रेक कर गया, ब्रेक इसकी यहाँ पर भी करा, पर यहाँ पर रेड कैंडल में ब्रेक करा। और आप देख सकते हो कि यानी कि कम से कम अभी तक आठ महीने के अंदर अंदर, एट मंथ के अंदर इस पर्टिकुलर 1605 के लेवल को ये ब्रेक करने में कामयाब नहीं हुआ और उसके बाद जाके इसने एक रेड के ग्रीन कैंडल के साथ क्लोजिंग दी है। सो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि जो डील्स हो रही है उसको सबसे ज़्यादा फायदा होगा इसको, और प्रॉबेबली अगर कल मार्केट ऊपर जाने की कोशिश करती है तो ये RELIANCE मुझे लगता है कि 1640 तक कल भी जा सकता है। एक बात और देखिएगा, इसमें पर्टिकुलर आप देख सकते हैं क्या पैटर्न बन रहा है। ये एक स्ट्रेट डाउनफॉल आई, एक स्ट्रेट अप मूव आई, उसके बाद हल्का सा एक हॉल्ट लिया इसने और छोटा सा हॉल्ट और लिया और अब ब्रेकआउट दे दिया इस लेवल पे। आप देख सकते हैं इसको हम कहते हैं cup and handle pattern. Cup and handle pattern था, बहुत बढ़िया पैटर्न है और उसका ब्रेकआउट इस लेवल पे दे चुका है। अगर ये 1615 के ऊपर सस्टेन कर ले, आधा घंटा भी, हाफ एन आवर भी अगर ये सस्टेन कर ले 1615 के ऊपर, तो मैं एक्सपेक्ट करता हूँ कि ये महीने का जो टारगेट है वो 1700 रुपये का लेवल का है। सो इसलिए हमने ऑप्शन आपको बाय करवाया है। तो अगर हम नेक्स्ट स्टॉक की तरफ बढ़ते हैं, नेक्स्ट कौन सा है, LUPIN.
LUPIN में आप देखिएगा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक रेंज के अंदर था, दूसरी बात एक फ्लैग एंड पोल का पैटर्न है। ये एक आपने एक स्ट्रॉन्ग अपमूव देखी, उसके बाद एक रेंज के अंदर चला गया और रेंज का आज इसने यहाँ पर ब्रेकआउट दे दिया। अब ये स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट पहली बात क्यों है, ब्रेकआउट है तो हम मान के चल रहे हैं पॉजिटिव है। दूसरी बात क्यों आप देख रहे हैं, अगर मैं रेंज भी नहीं हो जाता, यहाँ पर मैं ना आपको थोड़ा सा ये इंक्रीज करके दिखाता हूँ यार, अब देखिएगा आप, ये देखिए, ये एक ऐसी मूवमेंट आई, उसके बाद हमने एक छोटी सी और मूवमेंट देखी और इस लेवल को ब्रेक करके यहाँ पर ये ऊपर की तरफ ब्रेक कर चुका है। तो ये भी एक कप एंड हैंडल पैटर्न है, ठीक है। दूसरी बात क्या और मैं बताना चाहता हूँ, दूसरी बात ये है, आप देख सकते हैं कि इसको हम देखते थे, इसको छूता था एग्जैक्ट यहाँ पर टेस्ट करता था, इसको छूता था एग्जैक्ट यहाँ टेस्ट करता था, इसको छुआ नीचे हल्का सा आया और हमने गिरती मार्केट में जहाँ पर ढाई परसेंट निफ्टी गिरी हुई है, वहाँ पर हम देख रहे हैं कि इसने एक अच्छी कैंडल से ब्रेकआउट दे दिया और नीचे तक भी नहीं आया। सो इसका पॉजिटिव है, LUPIN बाय है मेरे हिसाब से, और मैं मुझे मान के लगता है कि ये पर्टिकुलर जो लेवल तक जा सकता है 970 से लेके 990 तक ही जा सकता है। एक दिन की बात नहीं कर रहा मैं, हो सकता है कल ये एक छोटी सी हॉल्ट कैंडल बना दे, अगले दिन मूवमेंट दे दे, तो कुछ भी पॉसिबल है, ठीक है। नेक्स्ट स्टॉक की तरफ बढ़ते हैं, तो नेक्स्ट स्टॉक है NTPC। NTPC में आप देख सकते हैं ये एक सिमेट्रिकल ट्रायंगुलर पैटर्न है, इसे हम सॉरी इसे हम कहेंगे असेंडिंग ट्रायंगुलर पैटर्न। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस पैटर्न के अंदर ही काम कर रहा था और हमने यहाँ पर एक आज हमने क्या देखा, डाउनफॉल। सबसे पहले देख सकते हैं जहाँ क्लोजिंग थी एग्जैक्ट वहीं पर ही ओपन और लो हाई था और वहीं से हमने एक स्ट्रॉन्ग मूवमेंट की तरफ गिरावट आते हुए देखी और गिरावट इस ट्रेंड लाइन के नीचे बंद हुई है। सो, अगर ये वाला जो आप सपोर्ट देख रहे हैं ना, ये जो हल्का सा इस पे सपोर्ट देखने को मिल रहा है, ये वाला, ये सपोर्ट टूट जाता है जो कि 90 टू 80 पे आपको शॉर्ट करने के लिए बोला है नीचे, तो मान के चल सकते हैं ये लेवल, ये लेवल आराम से आ सकता है। सो ये क्लियरली शॉर्ट है। नेक्स्ट आते हैं AJANTA PHARMA में। AJANTA PHARMA में सेम तरीके का पैटर्न है, आप यहाँ पर देखिएगा ये ट्रेंड लाइन थी, यहाँ सपोर्ट, इधर सपोर्ट, इधर थ्री टाइम सपोर्ट था। उसके बाद आज इसने हमने देखा था ग्रीन कलर की कैंडल कल बनाई थी, आज इसके ऊपर सस्टेन करा, बहुत देर इसके ऊपर सस्टेन करा, हम कम से कम मान चल सकते हैं तीन घंटे चार घंटे इसके ऊपर सस्टेन करा। उसके बाद एक हैवी सेल ऑफ आ गया और इसके नीचे जाके बंद कर गई। सो हमने देख सकते हैं प्रीवियस स्विंग लो जो है उसको भी ब्रेक कर चुकी है। सो हमारे लिए चौदह सौ रुपये तक तो ये मिनिमम मुझे लगता है कि जा सकता है, चौदह सौ से चौदह सौ पाँच तक का। ओके, सो ये क्लियरली शॉर्ट है। लास्ट आता है MCX जो मेरा फेवरेट स्टॉक है। हमने ये अपने क्लाइंट्स को BTST भी दिया था कल और आप देख सकते हो आज कितनी बड़ी मूवमेंट आई थी। हमारे लिए टारगेट था अराउंड इसका ट्वेल्व फिफ्टी का टारगेट था और हमने बारह सौ पंद्रह रुपये में इसे बाय करवाया था।
सो आप देख सकते थे कितनी बढ़िया मूवमेंट आई है और अभी भी ये बाय बनता है मेरे हिसाब से। कैसे बनता है, कंफर्मेशन भी कैसे मिली है आप यहाँ देखिएगा। ये एक रेंज, ये एक सिमेट्रिकल ट्रायंगुलर पैटर्न के अंदर था, ये ट्रायंगल पैटर्न के ब्रेकआउट दिया इस लेवल पे, ऊपर गया, नीचे आया, इधर सपोर्ट लिया इसी पे और हमने दोबारा एक अप मूव देखी। तो आप देख सकते हैं ये था, ऊपर गया, नीचे आया, यहाँ पर एक सपोर्ट बनाया और उसके बाद ब्रेकआउट दे रहा है ये वाली कैंडल पे। सो हमारे लिए अभी भी बाय बनता है और मुझे लगता है कि यहाँ तक टारगेट्स हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि तेरह सौ रुपये तक का आराम से दिखा सकता है। प्रॉबेबली हो सकता है कि सौ रुपये की मूवमेंट दे चुका है ये दो दिन के अंदर, तो कल ये एक ऐसी छोटी सी हॉल्ट कैंडल बना दे और अगले दिन मूवमेंट दे दे, तो हमें दोनों को वॉच करके चलना है। ओके, सो पांच STOCKS बता दिए, निफ्टी bank nifty आप लोगों को बता दिया गया। सो कल पेशेंस के साथ ट्रेड करिएगा, डेफिनेटली मुझे लगता है कि आप लोग कुछ प्रॉफिट अर्न करके जाएंगे। सो गाइस ये एक आपको डिस्क्लेमर देना चाहूँगा, ये सिर्फ एजुकेशन पर्पस के लिए मैं बना रहा हूँ। अगर आप लोग trading करके प्रॉफिट अर्न करते हैं तो उसमें मेरा कोई हिस्सा नहीं है, अगर आप लोग लॉस करते हैं तो उसमें मेरा कोई हिस्सा नहीं होगा। ओके गाइस, तो इसी के साथ मैं वीडियो को एंड करता हूँ। वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा, शेयर करिएगा कि और लोग फ़ायदा उठा पाएँ, ये लर्निंग सीख पाए ट्रायंग सिमेट्रिकल ट्रायंगुलर पैटर्न के ऊपर और कप एंड हैंडल पैटर्न के ऊपर। यहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा ज़रूर मिलेगा मेरे चैनल पर। सो गाइस मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो पर, साइनिंग ऑफ।